हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel N M basic study में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग J C R T class five का मैथ में हमने सीखा वन का क्वेश्चन को हल करेंगे। इससे पहले तीन वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है हमने सीखा वाला। आज का ये वीडियो चौथा वीडियो है, मतलब चौथा पार्ट है, ठीक है। तो अगर आपने वे सभी वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो वे सभी वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। लिंक को क्लिक करके आप देख सकते हैं या फिर प्लेलिस्ट बना हुआ है वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में ना हम लोग 25 नंबर तक पूरा कर लिए थे। आज हम लोग इस वीडियो में 26 नंबर का क्वेश्चन से आगे का क्वेश्चन को हल करेंगे। तो चलिए देखिए, यहाँ पर जो है ना जितना भी सारा क्वेश्चन है पहले कॉपी में उतारते हैं क्वेश्चन को, उसके बाद फिर बनाते हैं, ठीक है। तो आपको भी अपना कॉपी में क्वेश्चन को उतार लेना है और कॉपी में ही बनाना है। तो देखिए friends, J C R T class five math और ये वीडियो का चौथा पार्ट है। तो देखिए 26 नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें कहता है संख्या 48 का गुणनखंड पेड़ बनाइए। यहाँ पर आपको गुणनखंड पेड़ बनाने कह रहा है। तो चलिए गुणनखंड पेड़ बनाते हैं 48 का। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरीके से 48 को तीन बार लिख लेना है आपको, ठीक है। तीन बार आप बना सकते हैं, चार बार, जितना मन करे उतना बार आप बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर तीन बार ले लेता हूँ, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर इस टाइप का तीन टो गुणनखंड पेड़ के लिए इस तरीके से संरचना बना लिया है। तो चलिए देखिए, यहाँ पर आपको यहाँ पर ऐसा दो संख्या लेना है जो कि गुना करने पर 48 आ जाना चाहिए। तो देखिए मैं यहाँ पर ले लेता हूँ बारह और यहाँ पर ले लेता हूँ चार। तो देखिए बारह चौके अड़तालीस आ गया। अब देखिए चार को दो संख्या में तोड़ देना है, दो दूनी चार। अब बारह को फिर तोड़ देना है, तो देखिए कितना हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ से हो जाएगा आपका चार तिया बारह, फिर चार को तोड़िए दो दूनी चार। तो आपका एक प्रकार का यहाँ पर एक गुणनखंड पेड़ बना। और भी प्रकार का आप बना सकते हैं, देखिए अलग तरीके से छः आठे अड़तालीस, ठीक है, दो तिया छः। अब यहाँ पर देखिए दो चौके आठ, दो दूनी चार, इस तरीके से आप बना सकते हैं। अब आगे और भी तरीके से बना सकते हैं, जैसे देखिए यहाँ पर मैं ले लेता हूँ सोलह तिया अड़तालीस, ठीक है। अब यहाँ पर दो से दो आठे सोलह, अब यहाँ पर ले लेते हैं दो चौके आठ, अब यहाँ पर ले लेते हैं दो दूनी चार। तो देखिए इस तरीके से आपको बना लेना है अड़तालीस का गुणनखंड पेड़। और भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने तीन तरीके से बनाया, ठीक है। तो आप इसको बना लीजिए, अपना कॉपी में इसको उतार लीजिए, ठीक है। तो उसके बाद फिर बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर। तो सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन में कहता है खाली स्थानों को भरिए। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, यहाँ पर कौन नंबर का क्वेश्चन में कहता है चालीस चॉकलेट का एक बट्टा दो भाग कितना चॉकलेट होगा। तो बहुत ही आसान है, एक बट्टा दो को क्या बोलते हैं, एक बट्टा दो को आधा बोलते हैं। तो चालीस चॉकलेट का आधा कितना होगा, बीस चॉकलेट होगा। तो यहाँ पर आपको बीस भर देना है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो देखिए मैं अलग तरीके से समझाने का प्रयास करता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या है, चालीस, तो चालीस आपको लिखना है इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए चालीस लिखने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर यहाँ पर देखिए का है तो का का यहाँ पर आपको इस तरीके से लिख देना है का। अब देखिए एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो लिखिए। अब इसको हल करिए, देखिए चालीस है तो चालीस लिखिएगा। उसके बाद देखिए का का मतलब गुना का चिन्ह होता है, एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो लिखिए। अब यहाँ देखिए दो से कटेगा, दो का पड़ा बीस बार पढ़िएगा तो आपका चालीस आएगा। तो देखिए इस तरीके से कितना आया, बीस, तो वही बीस को यहाँ पर लिख दिए हैं, ठीक है। अब चलिए आगे देखिए ख नंबर के लिए, ख नंबर में कितना है, अड़तालीस, तो अड़तालीस लिखना है। अब यहाँ पर देखिए का है तो का लिखिए, उसके बाद देखिए फिर क्या है, दो बट्टा तीन, तो दो बट्टा तीन लिखेंगे। अब इसको हल करेंगे, देखिए अड़तालीस को लिखेंगे, का का मतलब गुना का चिन्ह, दो बट्टा तीन है इधर। अब यहाँ पर देखिए सोलह तिया अड़तालीस कट जाएगा, तो सोलह दूनी बत्तीस गुना करने पर आ जाएगा। तो यहाँ पर अच्छा एक बार लिख लेते हैं, सोलह गुना दो, तो सोलह दूना बत्तीस, तो बत्तीस हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको बत्तीस भर देना है, मतलब अड़तालीस किताबों का दो बट्टा तीन भाग बत्तीस किताबें हो जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिए गौ नंबर में कहता है छत्तीस गायों का एक बटा तीन भाग कितना गायें होगा। तो यहाँ पर चलिए इसको भी निकालते हैं, छत्तीस का तो लिखेंगे छत्तीस का का मतलब यहाँ पर का पहले एक बार लिख लेते हैं और एक बटा तीन है। अब लिखेंगे छत्तीस का का मतलब गुना एक बट्टा तीन। अब देखिए तीन का पाड़ा में कितना बार में छत्तीस आएगा, बारह तीन छत्तीस, बारह बार में, तो बारह हो गया। अब बारह को एक से गुना करिएगा तो बारह का बारह आ जाएगा, मतलब यहाँ पर आपका बारह हो जाएगा, बारह गाय, ठीक है। छत्तीस गायों का एक बटा तीन भाग बारह गायें हो जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिए, आगे है घ नंबर। घ नंबर में कितना है, बत्तीस बकरियों का एक बटा चार भाग कितना बकरियाँ होगा। तो देखिए बत्तीस का, बत्तीस बकरियों का कितना बोला, एक बट्टा चार भाग, तो यहाँ पर एक बट्टा चार लिखना है। अब इसको सॉल्व कर देना है, हल कर देना है। बत्तीस का का मतलब गुना का चिन्ह एक बट्टा चार आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए चार से कटेगा चार आठ बत्तीस, आठ को एक से गुना करिएगा आठ होगा, है ना। तो यहाँ पर आपका आठ हो जाएगा, तो यहाँ पर आप आठ लिख दीजिए, आठ बकरियाँ हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। बत्तीस बकरियों का एक बटा चार भाग आठ बकरियाँ हो जाएगा। तो आप इसको देख लीजिए, बना लीजिए अपना कॉपी में, ठीक है। फिर चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस का ए नंबर। देखिए इसमें कहता है खाली स्थानों में समतुल्य भिन्न के पैटर्न को पूरा कीजिए। यहाँ पर देखिए आपको पैटर्न दिख रहा होगा, पैटर्न का मतलब है यहाँ पर संख्या का क्रम जो आपको दिख रहा होगा इस प्रकार। देखिए दो का दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो यहाँ पर आपको दो चौका आठ, दो पंचे दस, दो छक बारह, इस प्रकार लिख लेना है। अब नीचे देखिए बट्टा के सब में बट्टा दे देना है इस तरीके से बट्टा, ठीक है। अब यहाँ नीचे देखिए तीन का तीन, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तो यहाँ पर तीन चौक बारह, तीन पच्चे पंद्रह, तीन छक अठारह, आपका पैटर्न पूरा हो गया। अब आगे देखिए यहाँ पर ख नंबर में तीन का तीन, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तो यहाँ पर तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, तीन छः अट्ठारह, सब में बट्टा दे देना इस तरीके से। और नीचे देखिए सात का सात, सात दूनी चौदह, सत्या इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, सात छक बयालीस। आपका पैटर्न पूरा हो गया। ख नंबर का भी, क नंबर का भी हो गया, ख नंबर का भी हो गया। तो इसी प्रकार आपको पैटर्न को पूरा कर लेना है। और ये क्या चीज़ है, तो ये समतुल्य भिन्न का पैटर्न है, ठीक है। तो आप इसको अपना कॉपी में बना लीजिए। फिर बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अब चलिए फ्रेंड्स आगे देखिए बी नंबर कहता है इसमें इनके समतुल्य भिन्न ज्ञात कीजिए। समतुल्य भिन्न का मतलब होता है कि काटाने पर क्या होना चाहिए, वही वाला संख्या वापस आ जाना चाहिए। समतुल्य भिन्न का मतलब वही होता है। देखिए यहाँ पर जो है ना दो बटा आठ का समतुल्य भिन्न आपको लिखना है, तो क्या करिएगा, देखिए दो का पड़ा आप पढ़ दीजिए ऊपर तरफ और आठ का पड़ा नीचे पढ़ दीजिए, बहुत ही आसान है। दो का दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौक आठ, दो पंचे दस, और सब में इस तरीके से बट्टा दे देना है। उसके बाद नीचे आठ का आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पंचे चालीस। तो देखिए अगर आप यहाँ पर कटाइएगा ना जीरो जीरो तो कितना हो जाएगा एक बटा चार, तो यहाँ भी तो आपका एक बटा चार आएगा, इसको कटाइएगा तो दो चौके आठ, एक बटा चार आ जाएगा, ठीक है। तो जितना भी संख्या आपको दिख रहा है यहाँ पर सब क्या है, ये सभी भिन्न, ठीक है, क्या है दो बटा आठ का समतुल्य भिन्न है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर देखिए ऊपर में एक है तो एक के बाद क्या होगा, दो होगा, फिर क्या होगा तीन होगा, चार होगा, पाँच होगा, और नीचे देखिए छः है तो छः का पड़ा पड़ेंगे, छः का छः, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस, और यहाँ पर सब में बट्टा आपको बीच में दे देना है, ठीक है। बट्टा नहीं दीजिएगा फिर गलत हो जाएगा। तो चलिए अब आगे देखिए ग नंबर, ग नंबर में ऊपर में तीन का पड़ा पड़ना है, तीन का तीन, अच्छा यहाँ पर तीन है, तीन का तीन, यहाँ पर तीन दूनी छः होगा, यहाँ पर छः होगा, ठीक है। तीन का तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन पाँचे पंद्रह। अब सब में इस तरीके से बट्टा खींच देना है। उसके बाद नीचे में चार का चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौके सोलह, चार पंचे बीस। देखिए कितना आसान तरीके से ये सवाल भी आपका बन गया, ठीक है। चलिए अब आगे देखिए सी नंबर, सी नंबर में देखिए यहाँ पर जो है ना आपको दो भिन्न दिया हुआ है, दोनों भिन्न में से आपको बताना है कौन बड़ा कौन छोटा है। देखिए सी नंबर में कहता है भिन्नों की तुलना कर, इसमें ये बड़ा का चिन्ह है, बड़ा का चिन्ह, बराबर का चिन्ह, छोटा का चिन्ह बॉक्स में भरे हैं। तो यहाँ पर आपको बॉक्स दिख रहा होगा दो भिन्न के बीच में, ये तीनों चिन्ह में से किसी एक चिन्ह को भरना है। तो देखिए नीचे हर अगर बराबर रहता है, भिन्न का हर समान रहता है, तो अंश में जो बड़ा होता है वही संख्या आपका बड़ा होगा, मतलब वही भिन्न आपका बड़ा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर पाँच बड़ा है तो ये वाला चिन्ह आपका लग जाएगा, इधर मुंह खुला हुआ वाला, ठीक है। जिधर संख्या बड़ा है उधर मुंह खुला हुआ वाला चिन्ह आपको लगा देना है, आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। ख नंबर में देखिए यहाँ पर देखिए दोनों का हर समान है, नीचे वाला संख्या समान है तो आपको ऊपर देखना है, नीचे जब बराबर रहता है ना तो ऊपर आपको देखना है कौन बड़ा है, पाँच बड़ा है तो अब ये वाला चिन्ह लग जाएगा, इधर मुंह खुला हुआ वाला चिन्ह, ठीक है। तो ये आपका पाँच बटा छः बड़ा हो जाएगा एक बटा छः से, और यहाँ पर तीन बट्टा सात आपका छोटा होगा और पाँच बट्टा सात आपका बड़ा होगा, ठीक है। ये वाला भिन्न आपका बड़ा हो जाएगा इस भिन्न से। अब गौ नंबर में देखिए नीचे वाला तो बराबर है ही, ऊपर वाला भी बराबर है, तो यहाँ पर आपको बराबर का चिन्ह लगा देना है।
अब घ नंबर में देखिए नीचे बराबर है तो ऊपर में जो बड़ा संख्या दिख रहा है वही वाला आपका बड़ा हो जाएगा, तो इधर मुँह खुला हुआ वाला चिन्ह लगा देना है। अंग नंबर में देखिए ऊपर में बराबर है, अब इसमें नीचे में बराबर नहीं है, तो ध्यान दीजिएगा जब ऊपर में अंश बराबर रहता है, ठीक है, भिन्न का अंश बराबर रहता है तो हर जो छोटा दिखाई देता है वही आपका बड़ा हो जाता है। फिर से सुनिए, जब भिन्न का अंश बराबर रहता है तो हर में जो संख्या आपको छोटा दिखाई पड़ेगा वही वाला भिन्न आपका बड़ा हो जाएगा, इसलिए बड़ा का चिन्ह इधर लगा दिए, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब आगे देखिए, यहाँ पर आप कहिएगा यहाँ पर तो ऊपर में भी बराबर नहीं है, नीचे में भी बराबर नहीं है, तो कैसे यहाँ पर चिन्ह लगाएँ, तो देखिए बहुत ही आसान है। यहाँ पर देखिए सात का पहाड़ा में आप इसको कटा सकते हैं, सात तिया इक्कीस और सात नौ तिरसठ। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर तीन है, यहाँ पर तीन है, नौ है, नौ है, तो देखिए ये भिन्न और ये भिन्न आपका बराबर हुआ, तो यहाँ पर बराबर का चिन्ह लगा देना है। अब कहिएगा कि यहाँ पर तो इक्कीस था, तिरसठ था पहले, तीन था, यहाँ पर नौ था, तो फिर बराबर कैसे हुआ, तो कटा के देख लीजिए ना, यहाँ पर कितना आया तीन बट्टा नौ, यहाँ पर भी तीन बट्टा नौ, दोनों तरफ बराबर आया ना, तो आपको यहाँ पर बराबर चिन्ह लगा देना है, ठीक है। अब आगे देखिए छः नंबर, तो छः नंबर में देखिए यहाँ पर जो है ना तीन बटा चार है, पाँच बटा चार है, नीचे बराबर है, ऊपर में जो भिन्न आपका ऊपर में जो संख्या बड़ा दिख रहा है वही वाला आपका बड़ा हो जाएगा। जो नंबर में देखिए यहाँ पर इसको कटा के देखना पड़ेगा तब आपको पता चलेगा, ठीक है। देखिए छः से कटेगा ये दोनों संख्या, छः सत्ते बयालीस, छः अट्ठे अड़तालीस, देखिए नीचे वाला बराबर हो गया, ऊपर में यहाँ सात है, यहाँ पर नौ है, तो नौ आपका बड़ा हो जाएगा, तो इधर बड़ा का चिन्ह लगा देना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दोनों का हर समान है, नीचे वाला समान है, तो ऊपर में जो संख्या बड़ा दिखता है वही वाला संख्या आपका बड़ा हो जाएगा, मतलब वही वाला भिन्न आपका बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए जितना भी सवाल था मैंने इसमें कर दिया पूरा, ठीक है। आप इसको अपना कॉपी में बनाते चलिएगा, ठीक है, बना लीजिए इसको। अब देखिए फ्रेंड्स हमने सीखा वन का ये लास्ट सवाल है, इसको देख लीजिए, लास्ट बचा हुआ है। इसमें कहता है आरोही क्रम में लिखिए, मतलब आरोही का क्या मतलब होता है, आरोही का मतलब होता है छोटा से बड़ा, आपको इस क्रम में सजा देना है, इसका मतलब होता है बढ़ते क्रम। आरोही क्रम का मतलब हुआ छोटा से बड़ा क्रम में आपको अरेंज कर देना है, सजा देना है, छोटा से बड़ा बढ़ते क्रम, ठीक है। तो देखिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर अभी थोड़ा देर पहले यहाँ पर बता रहे थे, क्या बता रहे थे कि हर अगर बराबर रहता है भिन्न का तो अंश में जो बड़ा दिखाई देता है वही वाला संख्या बड़ा हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर वही चीज़ आपको देखना है कि देखिए यहाँ पर सबका हर बराबर है, सबका हर सेम है, सात सात सात, है ना। तो अंश में जो बड़ा सबसे दिख रहा है संख्या वही वाला आपका सबसे बड़ा संख्या होगा, और जो छोटा संख्या दिख रहा है वही छोटा होगा, सिंपल सा बात है। तो एक आपका सबसे छोटा हो जाएगा। देखिए यहाँ पर छः है, दो है, एक है, पाँच है, तीन है, तो एक आपका सबसे छोटा हो गया, तो एक बट्टा सात आपका सबसे छोटा हो गया, तो सबसे छोटा से ही स्टार्ट करना है, तो सबसे छोटा एक बट्टा सात हुआ, तो यहाँ पर आपको लिख देना है एक बट्टा सात। अब एक से बड़ा कौन है, दो, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा दो बट्टा सात। अब दो से बड़ा कौन है, तीन, तीन बट्टा सात। अब तीन से बड़ा कौन है? तो तीन से बड़ा पाँच है, तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच बट्टा सात। और पाँच से बड़ा कौन है? छः, तो छः बट्टा सात। तो देखिए ये बढ़ते क्रम में आपका सज गया, आरोही क्रम में ये सज गया। अब आगे देखिए ख नंबर में, तो देखिए यहाँ पर जो है ना, इसमें भी सभी भिन्न का हर बराबर है, तो हर बराबर रहता है तो अंश में देखना है कि जो छोटा संख्या दिख रहा है वही वाला आपका छोटा भिन्न हो जाएगा। तो देखिए ये एक बटा ग्यारह आपका सबसे छोटा भिन्न हो जाएगा, तो सबसे पहले लिखेंगे। अब इससे थोड़ा सा बड़ा दो है तो दो बटा ग्यारह आपका इससे बड़ा होगा। फिर दो से बड़ा कौन है? तीन बटा ग्यारह, तो तीन बटा ग्यारह लिखना है यहाँ पर। तीन से बड़ा कौन है? पाँच, यहाँ पर पाँच बटा ग्यारह लिखना है। पाँच से बड़ा कौन है? सात, तो सात बट्टा ग्यारह लिखना है। तो देखिए ये भी आपका सज गया। अब देखिए फ्रेंड्स और एक लास्ट सवाल बचा है ग नंबर में, और यहाँ पर देखिए नीचे हर जो है ना किसी का बराबर नहीं है। क नंबर का और ख नंबर का सवाल में देखिए नीचे में बराबर था दोनों में, और यहाँ पर ग नंबर में देखिए ऊपर में बराबर है। तो यहाँ पर आपको उल्टा दिमाग लगाना पड़ेगा। कैसे? देखिए अगर अंश, अगर किसी, अगर भिन्न का अंश बराबर है तो हर में जो छोटा दिखाई देगा वही आपका बड़ा होगा, और जो सबसे बड़ा दिखाई देगा वही आपका छोटा हो जाएगा। तो सबसे बड़ा कौन दिख रहा है यहाँ पर? सबसे बड़ा सोलह दिख रहा है, तो आठ बटा सोलह आपका सबसे छोटा हो जाएगा। उल्टा दिमाग लगाना है, ठीक है, उल्टा सोचना है। आठ बटा सोलह आपका क्या हो जाएगा? सबसे छोटा। तो यहाँ पर आपको लिख देना है सबसे छोटा, क्योंकि हम लोग छोटा से ही बड़ा लिखते हैं, ठीक है, इसलिए छोटा लिख रहे हैं। छोटा से बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ऐसे। तो सबसे छोटा हो जाएगा आठ बट्टा कितना है? सोलह, आठ बट्टा सोलह, ठीक है। अब इससे बड़ा कौन हो जाएगा? तो इससे बड़ा आपका ये वाला संख्या हो जाएगा, मतलब आठ बट्टा पंद्रह। अब इससे बड़ा कौन हो जाएगा? तो ये आठ बट्टा चौदह हो जाएगा, तो आठ बट्टा चौदह यहाँ पर लिख देना है। उससे बड़ा कौन हो जाएगा? आठ बट्टा बारह, तो यहाँ पर आठ बट्टा बारह लिख देना है। उसके बाद इससे बड़ा हो जाएगा कौन? आठ बट्टा तीन, तो यहाँ पर आपको आठ बट्टा तीन लिख देना है। सबसे बड़ा हो गया। देखिए जो सबसे छोटा दिखाई देगा नीचे तरफ वही वाला सबसे बड़ा हो जाएगा, और जो सबसे बड़ा दिखाई देगा हर में वही वाला भिन्न आपका सबसे छोटा हो जाएगा। इससे बड़ा ये हुआ, इससे बड़ा ये हुआ, इससे बड़ा ये हुआ, इससे बड़ा ये हुआ। तो देखिए फ्रेंड्स आज हम लोग इस वीडियो में J C R T class five का मैथ का हमने सीखा एक का जितना भी सवाल था मैंने एकदम आसान शब्दों में आपको समझाने का प्रयास किया, और जितना भी क्वेश्चन था सारा क्वेश्चन को मैंने हल कर दिया। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और साथ साथ में बेल आइकन का नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं इससे आगे वाला पार्ट का मतलब आगे वाला चैप्टर का वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.